हेलो फ्रेंड्स, तो आई होप कि आपने linked list के सारे पार्ट्स अभी तक देखे होंगे। तो अपने लास्ट वीडियो में देखिए हमने बताया था कि अगर हम जो हमारा हेड होता है linked list का, उसको अगर हम मेन फंक्शन के अंदर अगर डिक्लेयर करते हैं, ग्लोबली डिक्लेयर नहीं करते हैं, तो हम किस तरह से यूज़ करते हैं, राइट। और हमने आपको बताया था कि इंसर्ट एट बिगिनिंग फंक्शन को किस तरह से डिफाइन करेंगे। और लास्ट में आपने देखा था कि हमें यहाँ से हेड वन रिटर्न करना पड़ता है। अब रिटर्न क्यों करना पड़ता है ये हमने इसके जस्ट पिछले वाले वीडियो में आपको बता रखा है। अगर आपने नहीं देखा तो उसको पहले देख लीजिए। आज हम समझेंगे कि अगर हमें ये रिटर्न कीवर्ड नहीं यूज़ करना है तो हम क्या करेंगे, ठीक है। अगर हम रिटर्न नहीं करना चाहते तो क्या करेंगे। अच्छा, अब आई होप कि आपने लास्ट पार्ट देखा है। अब यहाँ से जब हम रिटर्न करते हैं, इसके पीछे जो हमारा मोटिव होता है वो क्या होता है कि जो भी चेंजेस हम वहाँ पर हेड वन में कर रहे हैं वो चेंजेस हमें हेड वन जो मेन के अंदर बना है उसमें करना होता है, राइट। तो क्योंकि देखिए आफ्टर ऑल हमें जो चेंजेस करना है वो इस हेड वन में करना है जो मेन के अंदर बना है। तो जब भी हम उस फंक्शन को कॉल कर रहे थे, जब भी हम उस फंक्शन को क्या कर रहे थे, कॉल कर रहे थे यहाँ पर, तो इस तरह से हम हेड वन पास करते थे। तो अगर मैं हेड वन ना पास करके हेड वन का एड्रेस पास कर दूं, या सो list फंक्शन जो हमने बनाया था यहाँ पर, इसमें भी हम अगर हेड पास ना करके हेड वन का एड्रेस पास कर दें तब क्या होगा। अब क्योंकि देखिए हमने हेड वन का एड्रेस पास किया है, राइट, तो अब हेड वन क्या है, एक पॉइंटर है और उसका हमने एड्रेस रिटर्न किया है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर देखिए हमें डबल स्टार वाला पॉइंटर यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि ये पॉइंटर टू पॉइंटर हमें बनाना पड़ेगा। ऐसा एक पॉइंटर हमें बनाना पड़ेगा जो किसी एक पॉइंटर का एड्रेस स्टोर कर ले, है ना। तो अब क्योंकि जो मेन फंक्शन के अंदर हेड वन है उसका एड्रेस, जो मेन फंक्शन के अंदर हेड वन पॉइंटर है उसका एड्रेस हमने इस वाले हेड वन में रखा है। तो जहाँ जहाँ अब मैं इस फंक्शन के अंदर स्टार हेड वन लिखूंगा तो ये स्टार हेड वन लिखना मेन फंक्शन के अंदर जो हेड वन बना है उसको लिखने के बराबर है। ये बात मैं आपको इस डेटा स्ट्रक्चर की सीरीज़ में हज़ार बार बता चुका हूँगा, फिर भी मैं एक बार बोल रहा हूँ, क्योंकि जो हेड वन मेन फंक्शन के अंदर है उसका एड्रेस हमने इस हेड वन में रखा है जो कि एक लोकल वेरिएबल है यहाँ पर। तो इस फंक्शन के अंदर स्टार हेड वन लिखना मेन फंक्शन के अंदर हेड वन लिखना के बराबर है, ठीक है। अच्छा, मैं एक बार और बोल देता हूँ हमने क्या बोला। जो ये हेड वन हमने लिखा है मेन फ़ंक्शन के अंदर। तो अब इस मेन फ़ंक्शन के अंदर कहीं भी हम हेड वन लिखें, वो लिखना और इस फ़ंक्शन के अंदर स्टार हेड वन लिखना बराबर है। यानी कि जब भी मैं इस फ़ंक्शन के अंदर स्टार हेड वन लिखूँगा तो आप समझ जाइए कि ये मेन फ़ंक्शन वाला ही हेड वन है, आप ऐसे समझ लीजिए, राइट। तो अब आप क्या करेंगे, अब आप क्या करेंगे, जहाँ पर हमने लिखा है हेड वन, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, स्टार हेड वन। अगर हमारा मेन फ़ंक्शन के अंदर जो हेड वन बना है अगर उसमें नल है तो स्टार हेड वन में क्या रखो, पी रखो, अदरवाइज स्टार हेड वन और स्टार हेड वन। अब यहाँ पर मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ कि नोड किस तरह से इंसर्ट होगा, जहाँ जहाँ देखिए हमने चेंजेस करना था कर दिया। और उस केस में क्योंकि हम मेन फ़ंक्शन के अंदर जो हेड वन बना है उसमें हम डायरेक्ट चेंज कर रहे हैं, इसीलिए तो हमने उसका एड्रेस पास किया। तो अब मुझे यहाँ से रिटर्न लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो फ़ंक्शन का रिटर्न टाइप भी चेंज होके क्या हो जाएगा, वायर्ड। आपको ये बात समझ में आई? आनी चाहिए समझ में। देखिए ये बात मैं हज़ार बार बोल चुका हूँ। देखिए जब भी आप किसी वेरिएबल का एड्रेस किसी वेरिएबल में रखते हैं, लेट से आपके पास दो वेरिएबल हैं। अब यहाँ पर मुझे ज़्यादा टाइम लगाना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ। मान लीजिए आपके पास दो वेरिएबल हैं इस तरह से, मान लीजिए, ठीक है, मान लीजिए इस वेरिएबल का नाम है, ओके इतना बड़ा हो गया, चलो ठीक है, इस वेरिएबल का नाम है पी और इस वेरिएबल का नाम है लेट से क्यू। अब मान लीजिए पी का कुछ एड्रेस होगा, यार मैं इसको छोटा ही कर लेता हूँ, पी का कुछ एड्रेस होगा, मान लीजिए पी का एड्रेस है वन थाउजेंड और आपने एक लाइन लिखी, क्यू का भी कुछ एड्रेस होगा, मैं उसमें इंटरेस्टेड नहीं हूँ। आपने क्या किया, अच्छा पी एक नॉर्मल वेरिएबल है, क्यू एक पॉइंटर है, और आपने क्या किया, Q equal to address of P रख दिया, यानी कि क्यू में पी का एड्रेस, तो क्यू में क्या चला जाएगा, क्यू में चला जाएगा पी का एड्रेस, पी का एड्रेस है वन थाउजेंड, तो क्यू में चला गया वन थाउजेंड। और इस तरह इस तरह क्यू जो है वो पी को पॉइंट करने लगा। अब आप जहाँ भी जहाँ भी जहाँ भी आपने ये कोडिंग की है, मान लीजिए पी एक अदर फ़ंक्शन के अंदर बना है, क्यू एक अदर फ़ंक्शन के अंदर बना है, और आपने किसी भी तरह से अगर पी का एड्रेस क्यू में रख दिया तो स्टार क्यू लिखना पी लिखने के बराबर है, राइट। वही चीज़ मैं यहाँ पर भी कर रहा हूँ। हमने क्या किया, हमने जो हेड वन है मेन फ़ंक्शन के अंदर उसका एड्रेस पास किया है, जो कहाँ है, इस हेड वन में है। तो अब स्टार हेड वन लिखना मेन फ़ंक्शन के अंदर जो हेड वन है वो लिखने के बराबर है। तो जहाँ जहाँ हेड था वहाँ वहाँ हमने हेड वन कर दिया है। अब क्योंकि हम हेड वन जो मेन फ़ंक्शन के अंदर है उसमें डायरेक्ट चेंज कर रहे हैं, तो हमें रिटर्न करने की ज़रूरत नहीं है। I hope कि आपको मेरी बात समझ में आई होगी।
इसी तरह से जो हमने यहाँ पर सो list बनाया था तो इसको भी हमें बनाना पड़ेगा डबल पॉइंटर, और यहाँ पर जो हमने लिखा star P equal to head one, यहाँ पर लिखना पड़ेगा star P equal to star head one. बाकी हमारा सारा काम वही रहेगा। अब मैं फिर से इस प्रोग्राम को सेव करता हूँ और जो इन दोनों फंक्शन की जो हमने कोडिंग की थी वो चॉइस नंबर कहाँ पर है, 14 और 15 में। तो 14 को यूज़ करके हम नोड को इंसर्ट करेंगे, 15 का यूज़ करके हम जो अपनी list को प्रिंट करेंगे। तो मैंने प्रोग्राम को देखिए रन कर दिया, ओके। अच्छा, अब यहाँ पर रिटर्न तो हम कुछ कर नहीं रहे हैं तो वो हेड नहीं लगेगा, राइट। ठीक है, देखिए हमारा प्रोग्राम रन हो गया। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। ओके, आई होप कि आपको दिख रहा होगा ये, ठीक है। तो मैं चॉइस इंटर करता हूँ 15, देखिए कह रहा है list is empty. अब मैं 14 चॉइस इंटर करता हूँ, लेट से मैं 1 इंटर कर या मैं 10 इंटर करता हूँ, देखिए कह रहा है नोड सक्सेसफुली एडेड। अब अगर मैं 15 इंटर करूँ तो देखिए 10 दिखा रहा है। फिर से अगर मैं चॉइस 14 इंटर करूँ और इस बार मैं 20 इंटर करूँ तो देखिए बता रहा है, और 15 से अगर देखिए 20 10 दिखा रहा है। फिर से अगर मैं 14 इंटर करके 30 इंटर करूँ, है ना, फिर से मैं 14 करके लेट से 14 इंटर करता हूँ तो और फिर से अगर मैं 14 करूँ तो देखिए हर एक वैल्यू यहाँ पर प्रिंट हो रही है। इसका मतलब है कि हमारा प्रोग्राम अच्छे से काम कर रहा है, जो भी हमने कोडिंग की है वो कोडिंग बिल्कुल सही है। तो इस तरह से तो हमने आपको तीन मेथड बताया है कि जब भी आप हेड को बाहर डिक्लेयर करते हैं ग्लोबल तरीके से तो उसको कैसे करना है, या आप मान लीजिए जब फंक्शन को कॉल करते हैं उसमें हेड पास करते हैं तो उसके लिए किस तरह से कोडिंग करनी है, और फिर अगर हमने बताया कि अगर आप रिटर्न नहीं करना चाहते तो आप इस हेड वन का एड्रेस ही पास कर सकते हैं, राइट। अगर आपको इतना चीज़ समझ में आ गया अभी तक जो भी हमने पढ़ाया, तो आपको डबली linked list, stack queue या ट्री पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा एंड आपको मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में जहां पर हम डबली linked list पढ़ना स्टार्ट करेंगे, right. So thank you so much.